आजे राश्रपती रामनात कोविंदे तेमने मडेला विशेशाथिकार नो उप्योग करता जम्मु काश्मीर ने विशेश राज्यनों दरज्जवापता ओगनिसोन चौपण ना अनुच्छेद 307 ने नाबूत करियो त्यारे बुलेटीन नी शर्वात ए नव अगत्यना मुद्दा थी करिये जिमा हवे काश्मीर मा शू बढ़लाव आउशे सरकार ना निर्नाई थी तेज हुए राजे सभा मा आजे ग्रू मंत्री अमिश शाहे चार अलग-अलग बिल संसद मा रजु करिया जिमा कलम 373 अने पांतरी से ने नाबूत करवानू तथा अनामत ने लईने नीतिकत बढ़लाव करवानू अने जम्मू काश्मीर तथा लदाक ने अलग केंद्र शासित राजे खुशित करवानू समावेश थाई शे जेनी अंतरगत हवे कलम 300 सिते नाबूत थया बाद काश्मीर मा जन्म न थयो होए तेवा नागरिकोंने पन काश्मीर मा जमिन के स्थावर संपत्ति खरीदवाना अधिकार मर्शे हवे सुप्रीम कोट ना तमाम चुकादा जम्मू का प्रक्षन तथा अनुशंकिक बावतों मा केंद्र सरकार निनाई लई शक्ति आती अमिर्श शाहे सोमवारे जे बिल राज्ये सभा मा रजू कर्यू तेनी जोगवाई मुझब जम्मू काश्मीर ने विधान सभा नी साथे दिल्ली नीजेम विशेश राज्यों दरज्यों मर्शे जारे लदाख अलग थी अंदमान निकोबार नीजेम केंद्र शासित प्रदेश बंशे आने तेनी पोतानी विधान सभा नहीं होए आज सीवाई जमू काश्मीर नो अलग जंडों पन नहीं होए एटले के राज्यों मा भारत ना राष्ट्र द्वज और राष्ट् मर्शे संसद मा गुरू मंत्रे अमिर्श शाह कहूं के एवी खोटी धारना चे के कलम 307 ने कारणेश काश्मीर भारत साथे जो ये क्यामिर्श राज्य सभामा शुक हूं माराजा हरी सिंग्वारा 27 सक्टूबर 1947 को इस्टूरी पर कश्मीर साइन किया गया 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 थी से तिखी कहना चाहता हूं 27 सक्टूबर 1947 को और दारह 370 इनी सो उन्चास में आई जम्मीर कश्मीर चूबने के लाग बहुत सर्क्राइब यह सब्सक्राइब नहीं है कि जम्मी कश्मी को भारत के साथ जम्मी को भारत के साथ 11370 में जुड़ा है हवे सवाले उठेशे के अचानक सरकारे शाम अटेंगर नहीं तो आम हामलें में बात करी जम्मु काश्मीर मामलाना मद्यस्ती रहला एम एम अंसारी साथ है यह जो आज जो फैसला हुआ है इसके दो मानी है एक तो यह कि बीजेपी का हमेशा से ही एक मेनिफेस्टो का हिस्सा रहा है कि वो 370 को यह खत्म करेंगे और जम्मी कश्मीर एक भारत के तमाम और सूबों की तरह और स्टेट्स की तरह एक स्टेट होगा तो इस सिंथ में इस लिहाद से मैं समझता हूँ कि बीजेपी का एक बहुत बड़ा कदम है कि उन्होंने अपने मेनिफेस्टो को लागू किया लेकिन अगर आई आप देखें कि जम्मुन कश्मीर के नज़रिये से इसको कैसे देखा जा रहा है तो वो उनसे अंडर्स्टे की अब इनको पूरे तमाम डोर्स खुल जाएंगे और वो तमाम एरियाज में उनकी दखल अंदाजी हो सकती है यानि कि जम्मुन कश्मीर की कोई आटानुमी नहीं होगी तो एक ट्रस्ट था एक भरोसा था जिसकी बना पे ये 370 को हमारे कंटिटूशन में इंसर्ट किया वो कश्मीर के पॉइंट अगर देखें तो वो एक भरोसा तूट गया है और उनके पास जो ग्रेटर आटानुमी थी वो अब खत्म हो गई है दोसरी बात में ये बताना चाहूंगा कि ये जो प्रॉसेस जो भारत ने जो शुरू किया है ये वो प्रॉसेस नहीं है जिस प् यानी जमिन कश्मीर की लीडर्शिप और भारत की लीडर्शिप ने ये तैय किया था कि उनको ग्रॉसेस नहीं होगी उसके लिए 370 का प्रॉजन रखा गया था अब यह हम देख रहे हैं कि वो जो तमाम लीडर्स जो भारत के साथ हुआ करते थे जो प्रो इंडिया थे उन ये जो सरकार ने अब्रोगेट करने की कोशिश की इस को लीडली भी चैलेंज होगा और सवाल हिनुस्तान के भारत के लोकतांतर पर भी होगा कि हम क्यों लोकतांतर की तरीके को हम चोड़ गए इसलिए कि इसको खतम करने के लिए हमारी प्रालिमेंट की टू थार्ड मिजा स्टेट से मिली से भी करना था लेकिन अभी तो तीं महीने बाद लेक्षन वहां होने थे लेकिन यह क्या बड़ा हर थी यह जल्दी थी कि सरकार ने अभी यह सब बहुत जल्दी में काम किया तो मैं समझता हूं कि इसके इसका नतीजह जो है वो बहुत अच्छा नहीं होगा कश्मीर के नजरिये से श्रीनगर्थी बीबीसी सवाधाता अमेर पीरजादा बदू महीतिया पर रहा है ताइम जो माहूल की बात करें डर का माहूल है लोग गरू से बाहर आने से डर रहे हैं इंफक्त लोगों ने महीनों के लिए तैयारी कर रहे हैं ऐसे स्टॉकिंग करके तो लोग गरूं से बाहर नहीं आ रहे हैं लोग के अंदर डर है क्योंकि इतने पायमाने पे सेक्यूर्जी फोरसिस के डिप्लाईमेंट है और हमें भी नहीं पता कहां पे क्या हूँ riयों है इनके होटिल से, सुबह सुबह उनके होटिल पे कॉल आया था, टुरिस्ट पुलिस से, ये बोला गया था, आज आखरी दिन है सारे टुरिस्ट को निकलने के लिए, तो जब हम एक S.R.T.C के टुरिस्ट डिसप्शन सेंटर पे पहुंचे, वहाँ पे काफी बड़े पाइमा काम करने वाले हैं, समय चे विरामनों आगल जोईशू, काश्मीना निर्णे विशे पाकिस्तान नी प्रतिक्रिया, मले थोड़ी जवार्माद, भारते जमू काश्मीन आपेलों विशेश दरज्जों पाच्छों खेंच्योंशे, केंद्री अग्रुमंत्री अमिश्या है, काश्मीन ने स्वायत्त दरज्जों आपती कलम 300 ने सित्तेर ने रत करवानी जहरात करताज, काश्मीन नी स्वायत्ता खतम थाई गेशे, तो जम्मू काश्मीन ना पूर्वो मुख्यमंत्री अने पीडीपी पक्षना नेता महभूबा मुफ्ती ये केंद्र सरकार ना काश काश्मीर माटे कालोदी वस गणावे होतो, BBC साथे नी टेलीफोन पर धायली वादचित मा तेमने पोतानी प्रतिक्री आपी अतियारे मने लागे छे के जेमना पर भरोसो करे होतो तेमने अमने दगो दीधो छे अमारा राज्ये नी इच्छाओ अनि मर्जी नी विरुद्धमा जहिने आ निर्णे लिधो छे मने लागे छे के खुब वहलू छे ए विचारवा माटे के अमारे शूं करवु जोईए अने मने लागे छे के आ निर्णे ये काश्मीर नी समस्याने वधू मोटी बनावी छे अने हवे काश्मीर नो मुद्धो, काश्मीर नो विवाद वधारे मोटो थायो छे अने चोकस पने अंतर राश्ट्रीय समुदायों ने आ बाबत मां शूं थाय रहे हुछे ते जोवानों मौको पाण आपयो छे कारण के बंधारणी या संबंधो हवे गेर काईदे सर कब जामा परिणमी गया छे तो आज बाबत माटे अमें हवे आगल लड़वाना चीए तो हालमाज मडेला समाचार प्रमाणे महबूबा मुफ्ती नी धरपकर करवा मा आवी छे त्यारे भारत ना आ निल्डे नी आंतराश्री राजनीती मा असर थाई ते स्वाभा वी छे सवधी पेला जोईए के भारत ना निल्डे विशे पाकिस्तान ती शीप रतिक्रिया वी अने पाकिस्तान अलोको आमामले शुक ही रहा छे मैं यह समझता हूँ कि उनके यह मैलाफाइडी एक्स हैं और हम इनकी भारपूर तरीके से मुझमत करते हैं और कश्मीरों की हक खुदराधियत जो है वो हम पाकिस्तान इसको बारपूर तरीके से इंटरनेशनल लेवल पे और इंसाइड़ दे कंट्रिय। हम उसको स्पोर्ट करेंगा। पहले लुने अपने कव्दे में रखा वे कश्मीर के ऑख सारा तो आगर पाकिस्तान का था सारा तो जो भी कानून करेंगे अपने मताबिक ही करेंगे अपने फायदे में लेकर रहेंगे निरिंदर मुदी साब को हमारा ये पेगाम है पाकिस्तान की अवाम की तरफ से काइनली कश्मीर का जो मसला इसको रिजॉल्व किया जाए और खिते में अमन को फरोग दिया जाए ताके हम भी बाकी कौमों की तर करें ये सिर्फ इसी वज़ा से के 35 एसे तवज्ज़ उटाई जाए ताके ये कश्मीर में अपनी जमीने खरीदें भारत ना निर्ने विशे पाकिस्तानी सरकारे शुक है चे ये विशे जनावी रियाची इस्लामाद थी बीबी सी समवादाता आसीफ फारु की जैसे ही ये खबर इंडियन मीडिया के थूँ पाकिस्तान में रिले हुई पाकिस्तान के जिरे इंतजाम कश्मीर का जो इलाका है मुजफराबाद वहां पे इहतजाज शुरू हुआ और सबसे पहले वहां के नوجوانों के एक ग्रूप ने सड़कों पर टायर चलाए और काले जंडों के स ब्लाक फ्लैग्स के साथ प्रोटेस्ट किया और इस इंडियन मुफ को कंडेंड किया बीबीसी उर्दू सर्विस ने पाकिस्तानी फौरण मिनिस्टर शाममूद कुरेशी से बात की और उन्हों ने भी इस ना सिर्फ एक्ट को कंडेंड किया बलके उन्हों ने ये भी कहा क ये इंडियन गवर्मेंट का जो एक्ट है ये रीजिनल स्टिबिलिटी और पीस के लिए बहुत खतरनाक होगा। उनका ये कहना था कि पाकिस्तानी गवर्मेंट अमरीकी सदर डॉनल्ल ट्रम्ट के साथ मिलकर कश्मीर के मसले को हल करने की कोशिश कर रही थी लेकिन आज जो क हर तरह की सियासी और डिप्लोमेटिक मदद करेंगे। इस इशू पर आपोजिशन की तरफ से भी रियक्शन आना शुरू है जो जाहर है इसको कंडेंब कर रहे हैं साथ-साथ पाकिस्तानी प्रामिनिस्टर को क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं कि जो आपोजिशन के ख्याल मे उन्हों ने इस मौमले को ठीक तरह से हैंडल नहीं किया है। इस इशू पर मजीद बात करने के लिए और एक नैशनल कंसेंस इवाल्व करने के लिए प्रेजिडेंट आफ पाकिस्तान ने पारलिमिन्ट का जॉइंट सेशन कल बुला लिया है जिसमें इस इशू पर बात हो पाकिस्तानी साइट पर कलस्टर बं फेके गए हैं जिससे वहां पर जानी और माली नुकसान हुआ है। आप अगलू व्यवहरू करता प्रतिकात्मक वदू छे भारत मां हिंदू रास्टरवादी पक्सनी सरकार छे अने ये भाहर पूर्व कहवा मांगे छे के काश्मीर मुश्लिम बहुमतिवालों विस्था रहाई ते विशेश न थी अने पाकिस्तान काश्मीर पर दावों करे ते थी तेने विशेश दरज्जों मड़ी जतों न थी। काश्मीर खिनमा भारत नों शाशन छे अने अहीं लोकों हताश छे। हवे काश्मीर नी विशेश दरज्जने जोगवाई हटावाता उगनिसो चालीस न दाइकानी स्थिती आवी गई छे। काश्मीर मा भारत ना शाशन ने मान्यता आपनार मोख्य राजकिय पक्षणों वलन आमुद्दे नकारत्मक छे। त्या पगलानी खतरनाक गणावेचे तेना कारणे डक्षिन एश्याना आविस्तारमा वदू अस्तिरता शर जाशे। भारत ना निर्ने यंगे ब्रीटन मा रहता लोकों शी प्रतिकरिया विशे बात करी रहाएशे बीबीसी संवादाता गगन सभरवाल। किश्मीर के लिए जो है बहुत ही बुरा किया है यह अच्छानी है यह देखो खुद वो अजाद हैं उनका आख बनता है उनकी चीज है इंडिया को ऐसा नहीं करना चाहिए था हम जो जितने भी हैं जो हम कंडेम्ट करते हैं इस चीज को किश्मीरियों का आख मारा गया है अब ये कानून चैन्ज कर रहे हैं कि वहां से किसम को खतम कर दो किश्मीरियों का उनकी चीज है जगा है अपनी है ये इंडिया को ऐसा नहीं करना चाहिए था चैन्ज कर रहे हैं कि तो हलमेज समाचार मणी रहे हैं अचेते प्रमाने जमुकाशमिरना पूरव मुख्या मंत्री महबूबा मुफ्तिया ने अमर अबदुलाने धर पकल तेमनी करवा मा आवीश है BBC समाचार मा आगल जूरिशू काश्मेर मुद्दे आगल वात ए समय नी जहरे कलम 300 सित्ते लागू करवा मा आवीश है समय शेविरामन मलीशू थोड़ी जवार मा BBC समाचार मा विरामबाद फरी आपनु स्वागत छे हूं शूर न वसावड़ा बुलेटिन मा आगल वधिये और हवे वात ए एहवाल पर नजर करिये जहरे काश्मेर मा आ कलम 300 सित्ते लागू करवा मा आवीश है वड़ा प्रधान जवाहरलाल नहरू अने शेक मोहमद अब्दुल्लाए पांच महिनानी वादचीत पछी कलम 300 सित्तेर ने बंधारण मा शामेल करी हती वर्ष 117 मा भारत पाकिस्तान विभाजन वखते जम्मु काश्मेर ना राजा हरी सीं स्वतंत्र रहवा मागता हता बाद मा तेमने केटलिक शरतों साथे भारत मा विलाईनी सहमती दर्शावी हती ते पची भारतिय बंधारण मा कलम 300 सित्तेर नी जोगवाई कराई जे अंतर्गत जम्मु काश्मेर ने विशेश राज्यनों दरज्यों मले हतो जोके राज्य माटे अलग बंधारणनी माग कराई ते पची 1951 मा राज्यने बंधारण सभाने अलग थी बोलावानी मंजूरी मली गई नवेंबर 1956 मा राज्यना बंधारणनी काम पून थयू अने 26 जान्युआरी 1957 रोज राज्यमा विश्रेश बंधारण लागू थयू बंधारणनी कलम 300 सित्तेर वास्तव मा केंद्र अने जम्मु काश्मिर ना संबंधोनी रूप रेखा छे कलम 300 सित्तेर नी जोगवाई अनुसार, रक्षा, विदेश नहीं थी अने संचार साथे जोडायला माम लाओ सिवाए अन्य काईदाओ राज्यमा लागू करावा माटे केंद्रय राज्यनी मंजूरी लेवी पड़ती हती आव वीडियो मां ततकालिन वड़ा प्रधान जवाहरलाल नहरू ते समय काश्मे ना स्वतंत्र दिवसने मित्ते लोकों ने संबोधन करता नजरे पड़े छे तो हवेज हुए आम आमले बंधरनना निश्रान सुभाश कश्यप नों शुकह हुँचे लेकिन 370 एक अभी कायम है तो यह नहीं कहा जा सकता कि 370 को समाप्त कर दे गया दूसरी बात यह है कि 370 का हैडिंग जो था सेशक जो था वो था टेंपरेरी प्रोविजन जब नागालेंड के लिए उदारां के लिए इस्पेशल प्रोविजन थी जम्बो एंड काश्मेर क देखे 35 ए भारत के समविधान का अंग नहीं है वो एक राश्पती के आदेश का अंग है और राश्पती का वो आदेश जम्मौ एंड काश्मेर के बारे में है क्योंकि आर्टिकल 370 में प्रावधान था कि राश्पती अपने आदेश के द्वारा समविधान के विभिन्न धाराओं को जम्मो और काश्मिर के उपर लगू कर सकते हैं तो 1954 में राश्टपती का एक आदेश आया जिसमें सम्वेदान की बहुत सारी धाराओं को जम्मो और काश्मिर पर लगू किया गया और उस आदेश में उसके बाद भी कई परिवर्तन हुए संशोधन हुए जो रा राष्ट्पति का आदेश था मूलत है राष्ट्पति के आदेश से ही उसको बदला जा सकता था और कई बार बदला भी गया जैसे मूलत है जम्मो एंड काश्मेर और लदाक दोनों यूनिन टरिटरी होंगे जिसका मतलब होगा दोनों संग प्रशाशित प्रदेश होंगे ल वैसे पुडुचरी और दिल्ली के लिए है वैसे ही वहाँ एक विदानमंडल विदाइका होगी लेकिन उसकी शक्तियां बहुत सीमित होंगी और मूलत है और ओवर्राइडिंग पावर्स जो हैं वो यूनिन पार्लिमेंट के पास रहेंगी और पुलिस वागरा जैसा दिल में पुडुचरी में भी है वो लेफ्टन गवर्नर को ही रिपोर्ट करेंगी तो अब जमू काश्मेर ने मनेला विशेश धरज्जाने समाप्त कराता काश्मेरी पंडितों मां खुशी नुमाहुल चैना आज मेरे गाज़े सत्तर साल के बाद आज कश्मेरी पंडित को आज हटने से हमारा पूरा देश आजाद हो गया है 370 से देश की एकनॉमी आजाद हो गई है देश का 370 हटने से जो बिल्टन सी वो खताब खराब खतम हो गई है सेपरेटी से का मूद बंद हो गया है क्शमीर को किसी को कोई हिमत नहीं कोई बात करने की प्राइतन करता आंदोलन कारियों पर टियर गेस नों मारो करियों ट्रेनों रोकाई क्रोस हर्वर्ट टनल ने ब्लोक कराई याने बसो थी वथू फ्लाइट्स ने कैंसल करावा मां आवी इराने इराकी टेंकर ने जपत करी होवानी जाहरात बात देशना विदेश मंत्री जावेज जरीफे कहुँँशे के तहरान गल्फ मां जेने दरियाई गुना कहवाई शे तेनी सामें आख आडाकान नहीं करें इराने आक्षेप लगावे शे के टेंकर इंधन नी दान चोरी करतू हतू जो आ वात साबित थाशे तो आ टेंकर इरान द्वारा छेला अमुक समय मा जपत कराएलू त्रीजू विदेशी वस्त्रेसल हशे काहिरामा इजिपना नेशनल कैंसर इंस्टिट्यूट नी बाहर थायला विसवत मा ओग्णी स्लोको मार्या कया अधिकारियोंनु कहवू छे क्या आव इसफोर्ट आतंकवाज संबंधित होवा ना कोई संकेतो न थी अव इसफोर्ट ट्राफिक नी विरुद्ध गती मा जह मुख्य मार्केट मा लगबग 2 टकानों घटाड़ों नों धायो चीन और युनाइटेट स्टेट्स वच्चे वधी रहला व्यापारिक तनाव वच्चे अघटाड़ों आवे शे वशिंटने बेजिंग पर युवान ने क्रुत्रिम रिते नीचे राकवानों आक्षेप कर म्यानमार मा मानवधिकार उलंगन ना मुद्दावन नी तपास करी रहली टीमें हत्यारों ना वेचान पर संपुन रोक लगावानू कहूं छे संयुकतराश्ट्र न समर्थन वाड़ी या टीमें पिस्तारीस कम्तियों पर पतिबंध मुखवानी भला मन करी छे जेमा म्यानमार नी घणी मोटी कम्पनियों सामल छे टी में कहूं छे क्या मानवी यो त्रास्ति फर्याद पर आ कम्पनियों सामे पंड केस चलावी शकाय छे जदा जदा किर्तिशनी कलम थी आजनू कार्टून जेना विशय छे केंदर सरकारे कलम 306 ते नाबूर करी तेना पर आज माटे बस आट लोज